आज हम लोग बनाएंगे तीखी सेवई बोल सकते हैं इसे, या फिर सेवई की चिवड़ा भी बोल सकते हैं। खाने में ना बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है। कभी-कभी कुछ चटपटा खाने का मन करे ना तो इस तरह से जो सेवई है ना उसको बना ले बिल्कुल मैगी की तरह और खाए। खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है। मीठी सेवई तो आप हमेशा ही खाते होंगे, कभी-कभी इस तरह से तीखी सेवई भी खाकर देखिए। तो चलिए बनाते हैं तीखी सेवई या फिर सेवई की चिवड़ा।
नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। चलिए शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी।
सेवई की चिवड़ा बनाने के लिए हम लोग लिए हैं ये करीब हाफ प्लेट के करीब मैंने सेवई ली हूँ। आप चाहे तो ज्यादा या कम भी ले सकते हैं। ये घर की बनी हुई सेवई है, आप चाहे तो मार्केट की सेवई भी जो है ना वो ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो सेवई को ना अच्छी तरह से भून लेंगे। तो भूनने के लिए गैस में कढ़ाई रखिए, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में तेल डाले और तेल को बहुत ज्यादा गर्म नहीं होने देना है, हल्का गर्म तेल में ही ये जो सेवई है ना इसको डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें लो मीडियम गैस में कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से भून ले। तो तीन से चार मिनट हो गया है। हमारी जो सेवई है ना वो अच्छी तरह से भून चुकी है। देखिए आप देख सकते हैं इसका जो कलर है कितनी अच्छी तरह से चेंज हो गया है। उसके बाद में क्या करें, ये सेवई को जो है ना वो निकाल ले और इसी कढ़ाई में फिर से तेल डाले। तेल कम से कम एक से दो टेबल स्पून के करीब डाले, तेल बहुत ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है। तेल में ही ये हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा डाले, इसमें ही ये हरी मिर्ची है इनको डाले, इसमें ही प्याज डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट प्याज को जो है ना वो अच्छी तरह से भून ले। हमारी जो प्याज है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही ये मटर है, आप चाहे तो मटर को स्किप भी कर सकते हैं, बिना मटर के भी ये जो सेवई के चिवड़ा है ना वो बना सकते हैं। तो ये मैं मटर ली हूँ, कम से कम हाफ प्लेट से कम ही है। तो ये मटर डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम एक से दो मिनट पका लें। आप चाहे तो इसमें और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी ऐड कर सकते हैं, इसमें ही शिमला मिर्ची ऐड कर सकते हैं, गाजर ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। मैं फिलहाल मटर ही ऐड की हूँ, तो मटर डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम एक से दो मिनट अच्छी तरह से भून ले। मटर भूनने के बाद में इसमें ही पानी डाले। पानी कितना डाले, जितना आपने सेवई लिए है ना उससे डबल पानी डालना है। तो ये पानी डाले और पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही टमाटर डाले। टमाटर ये दो बा, बारीक कटी हुई टमाटर है, तो ये टमाटर को डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम इन्हें एक से दो मिनट पका ले। एक से दो मिनट के बाद में क्या करना है, इसमें ही हल्दी पाउडर डाले, स्वादानुसार नमक डाले और फिर सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें ये जो पानी है ना इसको एक बॉयल आने तक अच्छी तरह से पका लेना है। तो पानी जो है हमारे एक बॉयल आ गई है, देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है, हम लोग जो भून कर रखे थे ना सेवई, तो वो सेवई को डाले और फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए सेवई को ना कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पका ले। तो ये पकाते वक्त गैस का फ्लेम जो है ना वो लो मीडियम रखे। तो ये तीन से चार मिनट हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो सेवई है कितनी अच्छी तरह से पक गई है। इसमें से पानी जो है ना वो पूरी ऑब्जर्व हो गई है, मतलब कि हमारी जो सेवई है अच्छी तरह से पक गई है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही बारीक कटी हुई हरी धनिया डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से एक से दो मिनट पका ले। दो मिनट हो गया है। हमारी जो सेवई है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से बिल्कुल मैगी की तरह सेवई बनी है। तो ये मैगी सॉरी Sevai बन चुकी है। उसके बाद में क्या करना है, गैस को बंद कर दे और ये जो सेवई है ना, सेवई की चिवड़ा बोल सकते हैं, इन्हें गर्मा गर्म ही आप खाने के लिए सर्व करें। खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरह से सेवई की चिवड़ा बोल सकते हैं या फिर तीखी सेवई, इसको बनाए खाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। सॉरी, आज बोलने में कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है, तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.